अगर आपके पास कोई भी एक तत्काल का एसी वाला टिकट है, जैसे first AC, second AC, third AC, third AC economy, chair car, मतलब कोई भी आपके पास एक तत्काल की एसी क्लास वाला टिकट है, अगर आप इसको कैंसिल करते हैं तो रेलवे आपके ऊपर कितना चार्ज लगाएगी, आपका रिफंड कब कैसे और कहां पे आता है, सारी जानकारी बिल्कुल कंप्लीट देने वाला हूं। साथ ही आपको इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो भी यहीं से स्टार्ट होने वाला है। आइए चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आपके पास जो एसी की क्लास की तत्काल वाली टिकट है वो दो ही टाइप की हो सकती है, या तो वो कंफर्म हो चुकी होगी या फिर वो वेटिंग में रुकी होगी। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि अगर आपके पास एक एसी की क्लास की तत्काल की कंफर्म टिकट है, अगर आप इसको कैंसिल करते हैं तो रेलवे आपके ऊपर कितना चार्ज लगाएगी। तो दोस्तों बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, रेलवे आपके तत्काल के कंफर्म टिकट के कैंसिलेशन पे एक भी रुपया रिफंड नहीं करती है। यानी कि अगर आपने एसी की क्लास की कंफर्म tatkal ticket को कैंसिल किया तो वहां पे आपको जीरो रिफंड मिलेगा। तो कभी भी भूल के अपनी तत्काल की कंफर्म टिकट को आपको कैंसिल नहीं करना है। अब हम लोग समझते हैं कि अगर आपके पास एक तत्काल की एसी की क्लास की वेटिंग वाली टिकट है, अगर आप इसको कैंसिल करते हैं तो रेलवे आपको कितना पैसा रिफंड करेगी। तो दोस्तों बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, जब भी आप अपनी तत्काल की एसी की क्लास की वेटिंग वाली टिकट को कैंसिल करेंगे तो रेलवे आपके ऊपर sixty rupees plus GST पर पैसेंजर के हिसाब से चार्ज लगाएगी। यहाँ पे जो चार्ज है पर पैसेंजर के हिसाब से कटेगा, यानी कि अगर आपके पास दो लोग हैं तो दोनों लोगों से जो चार्ज है सिक्सटी प्लस जीएसटी वहाँ पे कटेगा। और इसके बाद तीन से लेके चार वर्किंग डेज में आपका जो पैसा है बैक टू सोर्स अकाउंट, यानी आपने जहाँ से भी पेमेंट किया हो वहाँ पे आपके पैसा रिफंड के रूप में प्रोसेस कर दिया जाएगा। तो दोस्तों यही था टोटल चार्जेस tatkal ticket के कैंसिलेशन को लेकर, वो भी एसी की क्लास में। वीडियो पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। बाकी आपसे मैं मिल जाऊंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।